हेलो व्हाट्सअप गाइस, आज हम इस वीडियो में देखेंगे how to fetch API using loaders in React Router. जी हाँ गाइस, तो आज इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि बिना useEffect के आप कैसे कोई भी एपीआई के डेटा को फेच कर सकते हो बहुत easily in React Router using only loader and useLoaderData hook. जी हाँ गाइस, तो इस वीडियो को देख के आपको पता चल जाएगा ओ माय गॉड यार तरीका तो ये है। क्योंकि मैं आपको अगर बताऊं सो वी हैव, uh, लाइक ये पोकेमॉन वेबसाइट जो हमने एज अ प्रोजेक्ट क्रिएट किया था, राइट, जहां आप बहुत क्लियरली देख सकते हो। देखो यहाँ पे मैंने डिफरेंट डिफरेंट वीडियो बना के दिखाए थे कैसे आप डेटा फेच कर सकते हो in React, then, uh, create a Pokemon website. तो इनको अभी तक चेकआउट नहीं किया तो जरूर चेकआउट कीजिए, बहुत ही ज़्यादा मजा आने वाला है। तो आज मैं आपको ये बताऊंगा कि यहाँ पे जो तरीका यूज़ किया सो किया, बट React Router में आप कैसे डेटा को फेच कर सकते हो बिना किसी देरी का हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो उसके लिए हमें लगेगा loader and then we have something call useLoaderData, ठीक है। ये दो की मदद से बिलीव मी यूं चुटकी में आप डेटा को फेच कर लोगे बिना किसी स्टेट की मदद से। देखो कैसे। ऑलराइट, तो, आ, सबसे पहले स्टेप नंबर वन हमें क्या करना होगा, हमें वो जो डेटा है उसको फेच करना पड़ेगा। सबसे पहले एटलीस्ट एक फंक्शन फेच करने के लिए फंक्शन तो हमें चाहिए ही चाहिए। तो सोर्स पे आपको चलना है, एक न्यू फोल्डर क्रिएट कीजिए एपीआई करके, ठीक है। यहाँ पे एक न्यू फाइल क्रिएट कीजिए, आ, एक फंक्शन बनाइए, या तो चलो एक कंपोनेंट ही बना दो जिसमें आप गेट एपीआई डेटा, ठीक है, डॉट जे एस एक्स लिख दो, चलो ठीक है, आपकी मर्जी, आप जैसे भी इसको बना सकते थे। So let's go with export const, we have a get API data इस तरीके से, ठीक है, एंड परफेक्ट, ठीक है। हमें इसको एसिंक बनाना पड़ेगा क्योंकि हमें फेच रिक्वेस्ट को यहाँ पे कॉल करना है एंड वो हमें प्रॉमिस रिटर्न करता है एंड हम एसिंक अवेट यूज़ कर रहे हैं। तो फिलहाल आपको लगे तो आप ट्राई कैच ब्लॉक यूज़ कर सकते हो, चलो कर ही देते हैं यार, क्या हो गया है ना, एरा, ठीक है। एंड यहाँ पे चलेंगे। अब यहाँ पे बस करना क्या है कि we need to fetch the API and जो एपीआई मैं यूज़ करने जा रहा हूँ इसमें मेरे पास ऑलरेडी उसका लिंक है, ये एपीआई है जो कि आपको यहाँ से मिल जाएगा। And guys I highly encourage, भगवान के लिए आप लोग अपना की यूज़ कीजिएगा, मेरा की मत यूज़ कीजिएगा। यहाँ पे कुछ नहीं करना है, खाली एपीआई की आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ पे जाना है एंड जस्ट आपको अपना एक ईमेल आईडी ऐड करना है एंड सबमिट कर देना। आपको आपका एक एपीआई की मिल जाएगा। बस उसके वो जो एपीआई की है अब यहाँ पे आई इक्वल टू बेसिकली वहाँ पे, सॉरी नॉट आई, वो वही हो, यहाँ पे आप उसको ऐड कर दीजिएगा सिंपल, ठीक है। एंड uh, एक बार मैं आपको ये दिखा देता हूँ कि दिख कैसा रहा है। मैं अगर यहाँ पे चलता हूँ, एंटर हिट करता हूँ तो आप देख सकते हो कि मुझे टाइटेनिक जो मूवीज़ है उनके डिफरेंट डिफरेंट बनी होगी, राइट, तो वो सभी रिकॉर्ड्स मुझे मिल रहे हैं यहाँ पे, आप देख सकते हो। टाइटल, ईयर, ये आई एम डी बी जो भी है, टाइप एंड देन पोस्टर है, पोस्टर भी हमें मिलती है जो कि बहुत अच्छी बात है, ठीक है। तो आपको पता चल गया एपीआई कहाँ से मैं ले रहा हूँ, या दिस इज इट। तो वंस जब भी आप एपीआई को कॉल करते हो तो हमें वेट करना पड़ता है कुछ समय के लिए कि कब वो अपना रेस्पॉन्स देगा वो एपीआई के डेटा के साथ। तो उसको हम एक वेरिएबल में स्टोर कर देते हैं। अब उस वेरिएबल का नाम आप थापा लिखो, विनोद लिखो, टाइम पास लिखो, अरे डेटा स्टोर हो जा, कुछ भी आप लिख दो, लेकिन कन्वेंशन में हम मोस्टली रेस्पॉन्स लिखते हैं, ठीक है।
वहाँ से रेस्पॉन्स लिखा। यहाँ पे अब इस रेस्पॉन्स जो हमें मिलती है उसको कन्वर्ट करना पड़ता है इनटू रीडेबल जेसन ऑब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट आप कह सकते हो सिंपल। तो data will be equal to आपका ये जो भी रेस्पॉन्स होगा डॉट जेसन आप कर दीजिए। दिस इज इट, ये फॉर्मेट है एंड ख़त्म। अब ये जो डेटा है इसको हमें रिटर्न करना है बस, ठीक है। मतलब ये कि अब जब भी कोई इस पर्टिकुलर कंपोनेंट को कॉल करेगा उसको ये वाला जो पर्टिकुलर पार्ट है वो मिल जाएगा, सिंपल, ठीक है। एंड आई थिंक गाइस आप एक और काम ये कर सकते थे, ये कंपोनेंट बनाने से बेटर आप इसको गेट एक सिंपल रख get API get movies data कर देते हैं, ठीक है। मैंने कंपोनेंट हटा के उसको फंक्शन बना दिया क्योंकि हम एक कंपोनेंट के अंदर फंक्शन को भी एक्सपोर्ट करा सकते हैं, सिंपल, ठीक है। सो मेरा पार्ट वन इज डन, जहाँ पे हमने ऑसम तरीके से हमारा ये जो फेच का जो रिक्वेस्ट था उसको कर लिया। अब बेसिकली होता क्या था कि हम useEffect हुक का यूज़ करते थे, राइट, ये डेटा पाने के लिए। अब यहाँ पे वो नहीं करना। अब हम क्या करेंगे, हम चलेंगे सीधा हमारे app dot JS, this is your step number two, जहाँ पे अब एक न्यू प्रॉप्स आपको मिलेगा, this is our route, right, ये आपका पाथ है एंड ये एलिमेंट है जिसको आप रेंडर करना चाहते हो जब भी कोई इस पर्टिकुलर रूट को हिट करेगा। अब यहाँ पे एक प्रॉप है आपके पास, that is your called loader. इस लोडर के अंदर आपको ये जो आपने जस्ट अभी क्रिएट की इसको पास करना होता है, ठीक है। एंड आपको एंटर हिट कीजिए, इस तरीके से आप इसको इंपोर्ट भी कर लीजिए। देखो टॉप पे हमने इसको कर ली इंपोर्ट ओवर हियर सी, तो आ, आप देख सकते हो गाइस यहाँ पे हमने उसको इंपोर्ट भी कर ली है एंड ये मेरा काम हो गया। तो सेकंड स्टेप यही था कि जो फंक्शन आपने क्रिएट की to fetch your API data, उस फंक्शन को आपको लोडर करके जो प्रॉपर्टी है उसमें एज अ वैल्यू पास करना है एंड देन ऑब्वियसली वो फंक्शन को आपको इंपोर्ट तो करना ही पड़ता है। वो दिस इज इट. अब कितना ईजी हो गया, जब भी कोई इस रूट को हिट करेगा ना, ये जो आपका मूवी कंपोनेंट है, इस मूवी कंपोनेंट में ऑलरेडी आपका ये जो एपीआई का डेटा है just because of this part वो आ चुका है, ठीक है। अब लेकिन इस फंक्शन का जो एपीआई का डेटा था उसको मैं गेट कैसे करूँ, so this is your step number three, जहाँ पे अब आपको क्या करना है, इस मूवी कंपोनेंट के अंदर we have one more hook जो कि है आपका ये यूज लोडर डेटा। ये देखो कितनी ईजी है, लाइक इस तरीके से आपको यूज लोडर डेटा का हेल्प लेना है। सो गाइस ये यूज लोडर डेटा का एक डेफिनेशन दिया हुआ है यहाँ पे। ये जो hook it provides the value return from your root loader. अभी लोडर जो प्रॉपर्टी थी हमारी, बेसिकली रूट बोलते हैं लोग, उसमें मैंने वैल्यू पास कर दी वो फंक्शन फेच वाला, उसकी जो भी वैल्यू होगी ये जो है अब आप बहुत इजीली गेट कर सकते हैं, ठीक है, सिंपल। तो यहाँ पे हम चलते हैं कॉन्स्ट मूवीज data will be equal to useLoaderData and this is it. तो ये देखा, कल के दिन हमने यूज नेविगेट हुक पढ़ा, आज एक और हुक के हमें पता चला, that is your useLoaderData hook, ठीक है। या दिस इज इट, अपना काम हो गया है। अब मैं एक बार जल्दी से क्या करता हूँ, इसको कंसोल डॉट लॉग एंड ये मूवीज डेटा आपको मैं दिखा देता हूँ, ठीक है, कि हमें क्या डेटा मिल रहा होगा बोल के। इंस्पेक्ट पे चलते हैं, कंसोल पे चलते हैं, इसको क्लियर करता हूँ एंड एक सेकेंड, मैं ऑलरेडी मूवीज़ पे था, अब मैं मूवीज़ पे आया। ये देखो गाइस, ये देख रहे हो, ये देखो सर्च करके एक आ, अपने पास ऑब्जेक्ट है। बेसिकली हमें एक ऑब्जेक्ट ही मिल रहा है बाय डिफॉल्ट यहाँ पे पहले से, जिसमें एक सर्च है एंड बेस्ट पार्ट ये कि सर्च एक एरे जो कि अच्छी बात है, एंड उसके अंदर इतने सारे एक दो तीन चार पाँच इतने सारे अपने पास डेटा है। एंड अगर एक एक को हम ओपन करते हैं तो कुछ ऐसा है कि जो भी हमें मिल रहा था वो हमें एक सर्च ऑब्जेक्ट है, तो डॉट सर्च एंड देन ये सब आपके एक एरे है, ठीक है। तो अब देखो मैं इनको बहुत इजीली गेट कर सकता हूँ, वन बाय वन कार्ड्स के फॉर्मेट में दिखा सकता हूँ। कैसे? तो गाइस अब सिंपल है, जस्ट हमें मैप चलाना होगा यहाँ पे, ठीक है। इस तरीके से ध्यान से देखो, आपका ये जो मूवीज डेटा है dot search dot map method, ठीक है, ये है उसका सिंटेक्स। यहाँ पे करंट मूवी या करंट एलिमेंट, करंट मूवी लिख दो, चलो कोई नहीं, करंट मूवी, <laughs> ठीक है, ये लिख दी। यहाँ पे चल के अब आपको रिटर्न करना है, या तो चलो रिटर्न ही करा देते हैं, कोई बात नहीं है ना। हमें एक कंपोनेंट को कॉल करेंगे यहाँ पे and let's go with return. वो कंपोनेंट का काम होगा कार्ड, ठीक है, ऑल राइट, ठीक है, दिस इज इट। अब जब भी एक चीज़ याद रखना, आप जब भी मैप मेथड यूज़ करोगे एंड इस तरीके से अगर आप एक कंपोनेंट को कॉल कर रहे हो, मेक श्योर ऑलवेज आपको वहाँ पे की पास करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। अब की कैसे मुझे पता चलेगा, देखो ना, वी हैव समथिंग कॉल ये I M D B I D करके, जो कि एक यूनिक आई डी होती है, तो इसी को ही मैं कॉपी कर रहा हूँ, ठीक है। एंड uh, ये जो पर्टिकुलर पोर्शन है वापस इस पर आया एंड की की जो वैल्यू है उसको करंट मूवी डॉट ये करके मैंने पास कर दी। अब एक और चीज़ ये है कि की तो मैंने पास कर दी, साथ ही साथ ये जो करंट मूवी है वो भी मैं पास कर दे रहा हूँ, ताकि अगली जगह पे जाके इसको मैं डिस्ट्रक्चर करके इसकी जितनी भी प्रॉपर्टीज़ है उसको मैं बहुत इजीली गेट कर सकूँ, मेरा काम हो गया। अब खाली मुझे ये जो कार्ड कंपोनेंट है इसको क्रिएट करना होगा। कंपोनेंट पे चलते हैं एंड या वी हैव दिस यू आई, ठीक है। कार्ड का एक यू आई हम बना लेते हैं, तो उसके अंदर मैं चलूँगा एंड लिख दूंगा कार्ड डॉट जे एस एक्स, ठीक है। तो आप देख सकते हो कुछ मैंने कंपोनेंट के अंदर एक लेआउट था, दूसरा यूज़र इंटरफेस, तो कार्ड के अंदर मैंने उसको यूज़र इंटरफेस के अंदर मैंने कार्ड डॉट जे एस एक्स रख दिया। अब guys card dot J S X जो कोड है ये बच्चों वाला कोड है, तो सबसे पहले तो कॉन्स्ट Export const we have a card, ठीक है, इस तरीके से, and we need to write this return keyword. And एक काम करूँगा, इसको मैं एल आई के अंदर रखने वाला हूँ एंड सभी के सभी डेटा मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ कुछ इस तरीके से, ठीक है। अब ये जो I am D ये जो दिखाई दे रहा है, ये जो पोस्टर, ये जो कुछ है, ये कहाँ से मिलेगा? ऑब्वियसली हमने वहाँ पे जो अपना करंट ये जो भी है, ये इसको कॉपी करना है, यहाँ पे आपको गेट करना है। तो हमने ऑन द स्पॉट हमारा जो मेन पैरामीटर था वहीं पर ही डिस्ट्रक्चर करके वो जो प्रॉप्स की वैल्यू है वो हमने गेट कर ली। अब मैं इसको और फर्दर डिस्ट्रक्चर कर सकता हूँ, जहाँ पे मुझे बार बार एक करंट मूवी डॉट ये करंट मूवी डॉट वो लिखने की नीड नहीं पड़ेगी। बस इतना लिख के यहाँ पे ये जो आप देख पा रहे poster I M D B I, this is it I guess, या एंड ये जो नैब लिंक हमने ली हुई है यहाँ पे, चलो फिलहाल अभी के लिए आ, इसको आप भूल जाओ, ठीक है, अब इसकी नीड नहीं है फिलहाल अभी हमें, या दिस इज इट, क्योंकि उसका काम नहीं फिलहाल अभी आपको। परफेक्ट, ठीक है। ये जो एक चीज़ आ रहा है ना गाइस, ये आपको आ, मैं बताता हूँ, एंटायर फाइल के लिए कर देता हूँ। परफेक्ट नाउ बेसिकली ये लिंट का वार्निंग था वो, बट उसको डिसेबल कर दी, कोई टेंशन नहीं है। टाइपस्क्रिप्ट का टाइप बता बोल रहा है फिलहाल, जबकि जब हम जावास्क्रिप्ट यूज़ कर रहे हैं या तो आ, आप देख सकते हो कितनी ईजिली जस्ट हो गया मेरा काम। अब ये जो मैंने एल आई लिखा है ना, वो क्यों लिखा मैं आपको बताता हूँ। एक रूल है, जब भी आप मैप मेथड यूज़ करोगे तो ऑलवेज ये रिकमेंड किया गया है कि आप सबसे पहले टॉप पे तो एक यूएल लिखिए, उस यूएल के अंदर अपना ये जो एल आई मैप मेथड है उसको आप पास कीजिए। तो इससे होगा ये कि यूएल के अंदर L I L I L I करके एक एक कार्ड आएंगे जिसको बहुत ईजीली टैकल होता है। फिर आई I mean mean, बहुत ईजी हम उसको टैकल कर सकते हैं बाद में अगर उसके साथ कुछ भी कर्ड ऑपरेशन करना रहा तो। एंड uh, और कुछ है यहाँ पे जो मैं चाहूँ देखना या सो ये जो मेरा पार्ट है उसको मैं डिफरेंट डिफरेंट uh, एक रो में मुझे चार कार्ड चाहिए। सो फॉर दैट मैंने container grid and grid four columns इस तरीके से मैंने एक क्लासेस यहाँ पे ऐड कर दी। अब ये जो कार्ड है कंट्रोल एंड स्पेस हिट करूँगा एंड इसको भी मैं कर लूँगा import on the top like इस तरीके से। सो या मेरा काम तो हो गया, राइट। कार्ड में हमें मेरा डेटा भी मिल चुका है, यहाँ पे सब कुछ सेट हो चुका है, यहाँ पे भी सब ऑलरेडी है। एरर पेज हटाओ, हेडर चलो इसको भी मारो गोली फिलहाल अभी के लिए, दिस इज इट। तो अब मैं चलता हूँ गाइस हमारे V S code editor, not over V S code editor, कुछ तो गड़बड़ हो रहा है। Can not read properties of undefined reading map. Alright, तो एक चीज़ है कि can not read properties of undefined, तो एक चीज़ तो याद रखना गाइस, कभी भी आप जब आप फर्स्ट टाइम हमारा पेज लोड होता है तो फर्स्ट टाइम तो अनडिफाइंड होता है, उस जब बाद में डेटा मिलता तब जाके वो एक्चुअल में हमें डेटा मिल रहा होता है। तो यहाँ पे आप एक काम कर सकते हो एंड that is कि ये जो पर्टिकुलर पोर्शन है इसको आप एक काम कर सकते हो कुछ इस तरीके से कि आपका जब ये मूवीज़ का डेटा है ना जब मिल जाएगा देन एंड देन ओनली आप इस तरीके से इसको चलाना, कुछ ऐसा आप कर सकते हो। ओके <laughs> हमने वो जो कंडीशन लिया उसके बाद भी नहीं आ रहा। एक सेकेंड ना, we have this search search and then data, तो बराबर एक सेकेंड, वो माय गॉड गाइस सर्च का जो ऐसे वो कैपिटल था यार, मैं वही बोलूँ ये क्यों ऐसा आ रहा है। Okay see this is it, it's done. देखो कितना ऑसम में दिखाई दे रहा है। देखिए एक रो में हमें चार कॉलम चाहिए था, आ गया। अब एक चीज़ है कि जैसा मुझे चाहिए वैसा मिल नहीं रहा है। हम क्या करेंगे, यूआई में ही मैं एक और न्यू कंपोनेंट क्रिएट करूँ जिसका नाम होगा card dot C S S. मुझे उसको स्टाइल भी करना है। ऑल राइट गाइस, तो आप देख सकते हो कि सी एस एस भी मैंने यहाँ पे ऐड कर दी है। एंड डोंट वरी, ये हमारा React कोर्स है इसलिए मैं सी एस एस पे इतना डीप नहीं जा रहा हूँ। एंड बहुत सिंपल सी एस एस हमने यूज़ किया हुआ है, ठीक है। And don't worry, source code बिल्कुल फ्री है, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। एंड अभी तक के मेरे यूट्यूब वीडियोस में जितने भी आपके H T M L, C S S, JavaScript, Bootstrap, React, Node, Express J S, Mongo D B, MySQL, P H P, dynamic website, static website, e commerce website, MERN stack, सब के सब आपको सिर्फ टू फोर्टी नाइन रुपीज़ में मिल जाएगा गाइस। अगर आप चाहते हो तो प्लीज़ बाय कर सकते हो, मुझे बहुत खुशी होगी, मेरी हेल्प भी हो जाएगी। एंड कहीं ना कहीं मुझे लगता है मेरी ज़िंदगी भर की कमाई टू फोर्टी नाइन रुपीज़ तो कुछ भी नहीं है, बट मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ, प्लीज़ बाय कर लीजिएगा, है ना। अब ये जो है ज़रूर चलेगा, ठीक है। ये देखो इस तरीके से आया मैं अपने मूवीज़ वाले कार्ड पे, सॉरी कार्ड पे मुझे चलना पड़ेगा। यहाँ पे मैं चलूँगा एंड टॉप पे मैं जाऊँगा। यहाँ पे इसको मुझे गाइस क्या करना है, इंपोर्ट करना है उस कार्ड को, import dot forward slash card dot C S S. अगर डॉट जे एस एक्स होता तो उसकी हमें कोई नीड नहीं पड़ती है, बट उसके अलावा बाकी जो भी एक्सटेंशन होगा आपको ऐड करना ही पड़ेगा। सी एस एस मैंने ऐड कर दी। अब जाता हूँ एंड बूम गाइस, देखिए कितना ऑसम लग रहा है ये। सो या दिस इज इट गाइस, हमारा ये जो पार्ट था ये डन हो गया। ये मेरा होम पेज है, डोंट वरी हम एंड में बनाएंगे, बट मूवीज़ पे अगर मैं जाता हूँ तो ये देखिए मुझे मेरे मूवीज़ आ गए यहाँ पे। ये है ना कितना ज़्यादा ऑसम, मतलब मज़ा आ गया। बहुत सारी चीज़ें आप कर सकते हो, बट एटलीस्ट इतना हमने किया बिना useEffect, बिना यूज स्टेट, लाइक कितना easy. One more quick recap मैं आपको देना चाहूँगा। सबसे पहले क्या किया हमने, सबसे पहले गाइस हमने एक एपीआई क्रिएट किया जिसमें हमने एक सिंपल सा फंक्शन क्रिएट की जिसमें हम जो हमारा डेटा है उसको फेच कर रहे हैं एंड डेटा जो हमें मिला उसको हमने रिटर्न कर दिया, ठीक है। वंस फंक्शन रेडी, आपको अपना जो मेन रूट हम जहाँ पे क्रिएट कर रहे थे वहाँ पे पहुँचना है। किस पेज पे आपको उसका डेटा दिखाना था वो था अपना मूवीज़ वाला इस पर्टिकुलर पाथ पे, है ना। यहाँ पे हमें एक न्यू रूट मिलता है जिसको आप एक प्रॉपर्टी भी कह सकते हो, that is your loader.
उसमें उस फंक्शन को पास कर देना था। एंड ऑब्वियसली पास करने से पहले आपको ये इंपोर्ट भी यहाँ पे करना पड़ता है। वंस ये आपका हो गया तो अब ये जो मूवी कंपोनेंट है वहाँ पे वो जो फंक्शन आपने लोडर की एज अ वैल्यू पास की थी उसकी वैल्यू को गेट करने के लिए we have one hook, dedicated hook जो कि स्पेसिफिक React Router का ही है, React का नहीं है, and that is your useLoaderData. इस हुक को कॉल करके ये क्या करता है, आपका वो जो लोडर रूट था उसकी वैल्यू ये रिटर्न करता है, जिसको मैंने मूवीज डेटा में ऐड कर दिया। वहाँ से मेरा काम हो गया। तो अब ये मूवीज डेटा डॉट सर्च हमने देखा, उसके अंदर, आ, हमें एरे मिल रहा था विथ टेन लिस्ट ऑफ, आ, मूवीज। उसको मैंने फिर मैप मेथड की मदद से एक कंपोनेंट के अंदर चला दिया। कार्ड कंपोनेंट नॉर्मली हमने बनाई, ये बच्चों वाली थी, डिस्ट्रक्चर की, उसको फर्दर यहाँ पे डिस्ट्रक्चर किया एंड इजीली जस्ट जहाँ पे मुझे लेट से इमेज चाहिए था तो ये पोस्टर मैंने ऐड कर दी, एंड जहाँ पे मुझे उसकी रेटिंग चाहिए थी वो यहाँ पे ऐड कर दी। और भी चीज़ें आप ऐड कर सकते थे, लाइक उसका नाम, मूवी का नाम, द ईयर जब वो रिलीज़ हुई थी, एंड बहुत कुछ जो भी फील्ड्स है। बट या सिर्फ इतना करने से अब इसका एडवांटेज क्या है मैं आपको बताता हूँ। इसका एडवांटेज ये है कि जब भी आप पेज, अ, रिफ्रेश करोगे, make sure it will make sure कि आपका ये जो पेज है सब एक साथ लोड हो। आई मीन सब, आई मीन भले ही हेडर एंड फुटर थोड़ा लेट हो जाए, लेकिन ये आपका पहले ही लोड हो चुका होता है। अगर हम useEffect hook यूज़ करते, पहले आपका पेज रेंडर होता, उसके बाद जाके आपका useEffect कॉल होता, फिर वापस से वो रेंडर हो, मतलब समझ रहे हो ना उसमें कितना प्रोसेस लगता है। बट यहाँ पे आप पेज रिफ्रेश करते ही वो स्टार्ट हो चुका था रेंडर करना, तो भले ही हेडर फुटर को टाइम लग जाए, लेकिन ये आपका पहले हो जाएगा यहाँ पे। तो द मोमेंट क्लिक कर रहे हो आपका ये लोडिंग इफेक्ट स्टार्ट हो गया। useEffect में पहले पूरा पेज रेंडर होता है, उसके बाद useEffect चलता है, समझ रहे हो, तो उससे कहीं गुना ये फास्ट है। या this is it and I hope अब आपको एक नया तरीका पता चला होगा डेटा को फेच करने में with the help of React Router. And React Router में आप देखना कल के दिन में ये बताऊंगा आप लोडिंग स्टेट को कैसे ऐड कर सकते हो। फिलहाल अभी यहाँ पे तो मैं नहीं दिखा पा रहा, मेरे दूसरे प्रोजेक्ट पे उसको मैंने रन नहीं किया फिलहाल अभी, बट वो कल के वीडियो में दिखाऊंगा, मतलब मज़ा आ जाएगा कि यूं चुटकी में चुटकी में आप लोडिंग स्टेट को भी ऐड कर सकते हो, ठीक है। तो या गाइस मिलता हूँ मैं अब आपको कल की वीडियो में। सोर्स कोड जो है जरूर चेकआउट कर लीजिएगा, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ भर भर के शेयर। कुछ भी डाउट आ रहा है तो कमेंट जरूर कीजिएगा एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। मिलता हूँ कल की वीडियो में, till then guys thank you so much, take care.